हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे introduction to engineering mechanics. What is engineering mechanics, engineering mechanics को स्टडी करने की लोड़ क्यों पड़ी, ये सभी बातें आज की वीडियो में हम बात करेंगे। आज की वीडियो में हम इसके रिलेटेड बेसिक क्लियर करेंगे, Engineering Mechanics के रिलेटेड बेसिक क्लियर करने की थोड़े बहुत कोशिश करेंगे। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए what is Engineering Mechanics और हम इसे क्यों पढ़ते हैं। जैसे हमारे पास तीन होती हैं ब्रांचेस, एक होती है सोम, एक होती है फ्लूइड मैकेनिक्स, एक होती है सिंपली हमारे पास Engineering Mechanics. इन्हें हम क्यों पढ़ते हैं? सबसे पहले हम सोम के बारे में बात कर लेते हैं। सोम में क्या करते हैं, ओवरव्यू में आज मैं दे रहा हूँ, जैसे हम ब्रॉड व्यू नहीं देते एक बार, वो हम देखते हैं आज। सोम में हमारे पास क्या होता है, मान लीजिए कोई बॉडी है, उसके ऊपर फोर्स अप्लाई करेंगे हम एफ, दूसरी डायरेक्शन में ऑपोजिट डायरेक्शन में भी एक एफ फोर्स अप्लाई करेंगे, तो क्या होगा, तो क्या होगा, इस बॉडी में डिफॉर्मेशन होगी, होगी ना। इन डिफॉर्मेशन को हम स्टडी करते हैं सोम में। एक और एग्जांपल देना चाहूँगा, आप मान लीजिए आप आए यहाँ पर, आपको इस तरफ से कोई फोर्स लगा रहा है एफ और इस तरफ से भी कोई फोर्स लगा रहा है एफ, तो अब क्या होगा, आपकी बॉडी डिफॉर्म करेगी। ये हम स्टडी करते हैं, इन डिफॉर्मेशन को हम स्टडी करते हैं किसमें, कहाँ पर स्टडी करते हैं, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में। उसके बाद what why we need the study of fluid mechanics. Fluid mechanics हमें क्यों पढ़ना पता, पड़ता है, क्योंकि मान लीजिए कोई वहाँ पर बॉडी है ना, यहाँ पर कोई बॉडी है, इसके ऊपर अगर मान लीजिए यहाँ पर कोई स्टैटिक फ्लूइड है, ये किस तरह से फोर्सेस यहाँ पर एग्जर्ट करेगा, इन फोर्सेस की कैलकुलेशन कैसे होगी, ये हम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में नहीं पढ़ते। फ्लूइड का बिहेवियर और फ्लूइड की जो है नेचर, कैसे वो फोर्सेस एग्जर्ट करता है, कैसे ड्रैग फोर्स लगती है, कैसे ये लिफ्ट फोर्स लगती है, ऐसे नंबर ऑफ पैरामीटर्स हम फ्लूइड के रिलेटेड, फ्लूइड से कैसे किसी बॉडी पर इफेक्ट पड़ता है, वो हम स्टडी करते हैं कहाँ पर, वो हम स्टडी करते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स पर। समझा गया? स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में हम सिंपली बॉडी की डिफॉर्मेशन के बारे में बात करते हैं, यानी कि रियल प्रैक्टिकल बातें करते हैं हम। जैसे एक और एग्जांपल, ये मान लीजिए, ओके, एक और प्रैक्टिकल एग्जांपल देखते हैं। एक हमारे पास घर में जो बीम होता है, यहाँ पर देखें, यहाँ से सिंपली सपोर्टेड होता है, देखिए इस जो बीम है इसकी डिफॉर्मेशन होगी, एक्चुअल में प्रैक्टिकल में डिफॉर्मेशन होती है। ये जो डिफॉर्मेशन की स्टडी है ये हम करते हैं स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में। अभी भाई साहब हम Engineering Mechanics में क्या करते हैं इसके बारे में बात कर लेते हैं। Engineering Mechanics में हम सोम में हमने रियल प्रैक्टिकल बॉडी के बारे में बात कर ली जहाँ पर डिफॉर्मेशन हो रही है। फ्लूइड मैकेनिक्स में हमने फ्लूइड के बिहेवियर के बारे में बात कर ली। Engineering Mechanics में हम ऐसी बॉडी की स्टडी करते हैं जो हम मानते हैं रिजिड। Engineering Mechanics में ये बात याद रख लेना, बिगेस्ट एजम्पशन होती है बॉडी is rigid. हम बॉडी को रिजिड मानते हैं। Sir what is the meaning of a rigid body? Rigid body का मीनिंग क्या है? वो बॉडी जिसके ऊपर जितना मर्जी लोड लगाओ, जिसके ऊपर जितना मर्जी लोड लगाओ उसकी डिफॉर्मेशन नहीं होगी, उसे हम बोलते हैं रिजिड बॉडी। उसे हम क्या बोलते हैं? रिजिड बॉडी। जितना मर्जी लोड लगाओ उसकी डिफॉर्मेशन नहीं होगी। मान लीजिए, मान लीजिए अभी आपको प्रैक्टिकल, अ, बातें समझ आएगी कि हम इसे क्यों पढ़ते हैं। मान लीजिए कोई बॉडी है, मान लीजिए कोई बॉडी है, इसमें हम इसे हमने डिजाइन करना है। मान लीजिए ऐसे, सबसे पहले हमें फोर्स सिस्टम के बारे में पता होना चाहिए, किसे के फोर्स सिस्टम में इसमें किस तरह से फोर्सेस लग रही हैं, ओके, इनका नेचर क्या है, इसका रिजल्टेंट फोर्स कैसे फाइंड करेंगे। फोर्स फाइंड कर ली, उसके बाद हम देखेंगे रिजल्टेंट फोर्स की वजह से इस बॉडी की डिफॉर्मेशन कितनी हो रही है। उसके बाद फ्लूइड भी होगा, फ्लूइड की वजह से क्या-क्या इफेक्ट पड़ रहा है बॉडी पर। अगर हम एक ही टाइम पर इन सभी चीज़ों का एनालिसिस करें तो ये सिस्टम हो जाएगा कॉम्प्लिकेट, ये सिस्टम हो जाएगा कॉम्प्लिकेट। इसलिए हम क्या करते हैं, अलग-अलग ब्रांच बना देते हैं। मैकेनिक्स में हम क्या करते हैं, मैकेनिक्स में हम क्या करते हैं, सिंपल एक बॉडी मानते हैं जिसकी कोई डिफॉर्मेशन नहीं हो रही, सिंपल एक बॉडी मानते हैं जिसकी कोई डिफॉर्मेशन नहीं हो रही। इसके बाद अगर हमें सिंपल बॉडी का एनालिसिस करना आ गया, सिंपल बॉडी का अगर हमें एनालिसिस करना आ गया जिसमें कोई डिफॉर्मेशन हमने मान लिया नहीं होगी, इस पर हम देखेंगे कौन-कौन सी फोर्सेस लग रही हैं, इसमें हम देखेंगे कौन-कौन सी फोर्सेस लग रही हैं, कौन-कौन सी फोर्सेस लग रही हैं। ओके, किस डायरेक्शन में लग रही हैं। सब कुछ फाइंड करने के बाद हम देखेंगे एक जो रिजल्टेंट फोर्स है, एक जो रिजल्टेंट फोर्स है वो किस डायरेक्शन में लग रही है, रिजल्टेंट फोर्स किस डायरेक्शन में लग रही है। अब अगर हमें एक रिजल्टेंट फोर्स पता चल जाएगी किस डायरेक्शन में लग रही है तो हमें पता चल जाएगा फर्दर, फर्दर हम उसका डिजाइन कर पाएंगे कहाँ पर, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में। यानी कि मैकेनिक्स एक शुरुआत है, किसी बॉडी को हम रिजिड मानकर शुरुआत कर देते हैं, उसमें फोर्सेस पता करना स्टार्ट कर देते हैं। स्टैटिक में, मैकेनिक्स में दो पार्ट आते हैं, स्टैटिक और डायनामिक। स्टैटिक में बेसिकली हमारा मेन मोटिव यही है कि हम बॉडी के ऊपर किस तरह की फोर्सेस लग रही हैं, कोप्लेनर, नॉन कोप्लेनर, जिसके बारे में आगे हम बात करेंगे, और उन फोर्सेस का एक रिजल्टेंट फाइंड करना हमें आना चाहिए। ये मेरा मेन मोटिव होता है Engineering Mechanics स्टैटिक में। ओके, बॉडी को हम रिजिड मानते हैं, ये बात याद रखना। Engineering Mechanics में हम बॉडी को क्या मानते हैं, रिजिड मानते हैं Engineering Mechanics में। और जो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल है, सोम है, उसमें हम रिजिड नहीं मानते। उसमें हम देखें, यहाँ पर बड़ी बात है, यहाँ पर हम रिजिड मानकर फोर्स एनालिसिस जहाँ और भी फिर डायनेमिक में हम डिफरेंट टाइप का एनालिसिस करना सीख जाते हैं with the help of a assumption of rigid body, with the help of this assumption, rigid body की assumption से हम सिंपल एक बॉडी को रिजिड मानकर एनालिसिस करना स्टार्ट कर देते हैं। उसके बाद एनालिसिस करना आ गया, हमारे पास नेक्स्ट फील्ड है strength of material and fluid mechanics. With the help of these हम अभी प्रैक्टिकल वे, प्रैक्टिकल फील्ड में एंटर कर जाते हैं। फोर्सेस एनालिसिस हमें करना आ चुका है, अभी हमें पता है प्रैक्टिकल में बॉडी डिफॉर्म होगी, हम according to that machine design, strength of material, fluid mechanics, thermal concept लाकर उस बॉडी को डिजाइन कर देते हैं। इसलिए हमें Engineering Mechanics की यहाँ पर नीड पड़ती है। ओके, ये तो मैंने आपको बता दिया थोड़ा सा overview, overview related to fluid static. Okay, ये आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो चुका होगा। इसमें स्ट्रेंथ ऑफ, इसमें आज की, आज से हम, आज से हम Engineering Mechanics को पढ़ेंगे और जिसमें हम इस जो डिफॉर्मेशन है ना, इसके बारे में बात नहीं करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे हम? फोर्सेस की वजह से रेस्ट और मोशन बिहेवियर के बारे में बात करेंगे, यानी कि डिफॉर्मेशन के बारे में बात नहीं करेंगे। अभी मैं थोड़ा सा आपको और बताना चाहूँगा, थोड़ा सा और बताना चाहूँगा यहाँ पर what is the meaning of static. अगर बॉडी यहाँ पर देखें, थोड़ा सा बेसिक है, यहाँ पर कंफ्यूजन रहती है। मान लीजिए ये बॉडी है हमारे पास, ये हमारे पास बॉडी है और ये बॉडी स्टैटिक पोजीशन में, what is the meaning of that static? क्या इसमें फोर्सेस लग रही हैं या फिर नहीं? ये कंफ्यूजन रहती है। अगर बॉडी स्टैटिक पोजीशन में है उसमें कोई फोर्सेस नहीं लग रही, ये बहुत ही गलत सोच रहे हैं अगर आप ये सोच रहे हैं। स्टैटिक का मीन्स है उसमें फोर्सेस लग रही हैं मगर वो फोर्सेस बैलेंस्ड हैं। क्या है? बैलेंस्ड हैं। वो फोर्सेस क्या है? बैलेंस्ड है। ये मत सोचना अगर बॉडी स्टैटिक पोजीशन में है कि उसमें कोई फोर्सेस नहीं लग रही, फोर्सेस लग रही हैं मगर वो बैलेंस्ड हैं। कैसे बैलेंस्ड हैं? एक और एग्जांपल, मान लीजिए ये बॉडी है, इस डायरेक्शन में हम फोर्स लगा रहे हैं टेन किलो न्यूटन, इस डायरेक्शन में भी हम फोर्स लगाएंगे टेन किलो न्यूटन। क्या बॉडी मूव करेगी? नहीं। फिर से एक वही एग्जांपल जहां पर आप हैं, आपको इस डायरेक्शन में आपका फ्रेंड जहां से खींच रहा है, इस डायरेक्शन में इस खींच रहा है, एक ही फोर्स से, क्या आप मूव करेंगे? नहीं। आप स्टैटिक पोजीशन में हो मगर आप पर फोर्सेस तो लग रही है ना, आप स्टैटिक पोजीशन पर हो मगर आप पर फोर्सेस लग रही हैं, मगर वो फोर्सेस बैलेंस्ड हैं, इसलिए इसे हम बोलते हैं स्टैटिक। स्टैटिक इसलिए इसे बोला जाता है स्टैटिक। एक और बात यहाँ से मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी ये जो हम रिजिड बॉडी की जो हम बात कर रहे हैं डायनामिक में हम कैसे मानते हैं, ये देख लें। ये मान लीजिए बॉडी है, ये बॉडी है हमारे पास, इसके ऊपर इस डायरेक्शन को हम फोर्स लगा रहे हैं हंड्रेड किलो न्यूटन और इस डायरेक्शन को हम लगा रहे हैं फोर्स फोर्टी किलो न्यूटन। ओके, अभी देखना इस डायरेक्शन को कितनी लग रही है, हंड्रेड किलो न्यूटन। अभी मैं है ना इस डायरेक्शन से अरेंज करूंगा, लग रही है हंड्रेड किलो न्यूटन। अभी ये जो फोर्टी किलो न्यूटन है इस डायरेक्शन से, वो तो बैलेंस हो जाएगी। कितनी बची यहाँ पर, सिक्सटी किलो न्यूटन। अभी देखना जो ये जो है यहाँ पर देखें, फिर से बताता हूँ, ये जो है फोर्टी किलो न्यूटन है, ये अभी बैलेंस्ड हो चुकी है। इसकी वजह से, इसकी वजह से इस बॉडी में डिफॉर्मेशन आएगी। इसे हम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में पढ़ते हैं, change in length due to axial loading P L by E A. ये हम सोम में पढ़ते हैं। ये डिफॉर्मेशन की बात हम सोम में करेंगे, ये हम बात करते हैं सोम में, यहाँ पर ये बात नहीं करेंगे। ये तो हो गया सोम का पार्ट। ओके, ये हो गया सोम का पार्ट। जो चीज़ें बैलेंस्ड हैं वो बॉडी को डिफॉर्म करेंगे, ये हम सोम में पढ़ते हैं। सोम में हम with the help in case of axial loading change in length हम फाइंड कर लेते हैं P L by E A. P क्या है, लोड 40, एल इसकी लेंथ होगी बॉडी की, E modulus of elasticity, A इसका एरिया बॉडी का। सिंपल सी बात है, ये हम सोम में पढ़ते हैं। मैं आपको बेसिक क्लियर करना चाहता हूँ हो, होगा क्या Engineering Mechanics में, ये समझ गए तो आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। अभी आप देखते जाना, ये तो था सोम का पार्ट, मगर Engineering Mechanics में हम मानेंगे कि इस बॉडी में कोई डिफॉर्मेशन नहीं होगी। जा आगे हम ट्रसेस पढ़ेंगे, हम मानेंगे इस बॉडी में कोई डिफॉर्मेशन नहीं होगी। अभी देखें, अभी देखें जहाँ से इंटरेस्टिंग बात, 40 और 40 किलो न्यूटन आपस में बैलेंस हो चुके हैं। इस डायरेक्शन में कितनी बची थी फोर्स, इस डायरेक्शन में 40 तो हमने लगा दी, जीरो बची अभी। इस डायरेक्शन में 40 और 40 बैलेंस हो चुके हैं, कितनी बची थी, 60 किलो न्यूटन। अभी देखें क्या होगा, अभी क्या होगा, ये बॉडी मूव करना स्टार्ट करेगी इस डायरेक्शन में, क्योंकि इस डायरेक्शन में फोर्स तो कितनी है, जीरो। ये हो गया डायनेमिक का केस। बॉडी मूव कर रही है, बॉडी में अभी कोई डिफॉर्मेशन नहीं होगी ना। अभी एक और एग्जांपल, फिर से वो वाली एग्जांपल मैं आपको देना चाहता हूँ। यहाँ पर देखना, एक साइड को जब फोर्स लगेगी बॉडी में डिफॉर्मेशन नहीं होगी, नहीं होगी। हम आप हैं, आपका फ्रेंड आपको इस डायरेक्शन को खींच रहा है एक फोर्स से, इस डायरेक्शन को कोई फोर्स नहीं लग रही, जीरो, कोई फोर्स नहीं लग रही। आप इस डायरेक्शन को चले जाओगे, चल भाई तेरे साथ चलता हूँ। अभी आपकी डिफॉर्म बॉडी में कोई डिफॉर्मेशन नहीं होगी, आप आराम से चलोगे। इसलिए हम इंजीनियरिंग जो मैकेनिक्स है, स्टैटिक वाला केस है, उसमें तो हम एजम्पशन एज्यूम करते हैं बॉडी रिजिड है for the sake of simplification, but engineering dynamics में हमें ये एजम्पशन लेनी नहीं पड़ती। Engineering डायनामिक्स में हमें ये एजम्पशन लेनी नहीं पड़ती, क्यों? क्योंकि ये जो अनबैलेंस फोर्स है 60 किलो न्यूटन थी एग्जाम्पल में जो बताया, इसकी वजह से क्या डिफॉर्मेशन होगी? आप खुद सोचिए, आपको कोई एक तरफ ही खींचेगा तो आप में कुछ डिफॉर्मेशन नहीं हो, होगी ही नहीं, ठीक है ना, आप आराम से चल पड़ोगे। इसलिए Engineering Mechanics का जो डायनामिक पार्ट है उसमें हम एजम्पशन ले ना भी माने है ना, बॉडी रिजिड है तो बॉडी की डिफॉर्मेशन होगी ही नहीं, क्योंकि बॉडी की तरफ एक डायरेक्शन में ही फोर्स लग रही है। ओके, I hope कि आपका ये कंसेप्ट क्लियर होगा, क्लियर होया होगा। यहाँ पर मैंने जहाँ पर यही लिखा है सेकंड स्लाइड में, यहाँ पर देख लें, ये आप पढ़ लेना, इस स्लाइड में यही बताया गया है। ये जो, ये जो यहाँ पर हाईलाइटर यूज कर रहा हूँ, करना पड़ेगा, यहाँ पर देखें ये जो बैलेंस पार्ट है ना, बैलेंस पार्ट, इसका जो बैलेंस पार्ट है इस फोर्स का, वो क्या करेगा, इस बॉडी को डिफॉर्म करेगा। ये एक स्टैटिक की तरह केस बन चुका है। यहाँ पर हम मानेंगे, यहाँ पर और मैं क्लैरिटी देना चाहूँगा आपको, ये एक स्टैटिक का केस बन चुका है, बॉडी अभी मूव नहीं करेगी। ये एक स्टैटिक का केस बन चुका है, बॉडी अभी मूव नहीं करेगी। ये एक स्टैटिक का केस बन चुका है, बॉडी अभी मूव नहीं करेगी। जहाँ पर डिफॉर्मेशन होगी, अगर हम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के पर्सपेक्टिव से देखें डिफॉर्मेशन होगी, मगर यहाँ पर हमने for the sake of simplification हम बॉडी को रिजिड मानेंगे। ऊपर वाला केस देखें, बॉडी मूव करेगी, डायनामिक का केस आ गया। यहाँ पर बॉडी मूव कर रही है, डिफॉर्मेशन तो होगी नहीं। यहाँ पर वैसे ही हम बॉडी को रिजिड ट्रीट कर सकते हैं क्योंकि डिफॉर्मेशन होगी नहीं। ये हो गया स्टैटिक, ये हो गया डायनामिक। I hope कि आपको क्लैरिटी मिली होगी related to the basics of engineering mechanics, strength of material and fluid mechanics. उसके बाद अभी मैं आपको और बात बताना चाहता हूँ। एक स्लाइड ऐड करते हैं, एक यहाँ पर स्लाइड ऐड करते हैं। यहाँ पर देखें, अभी देखें हमारे पास एक पॉइंट है। क्या है? पॉइंट। ये हमारे पास है पॉइंट। इस पॉइंट के ऊपर, इस पॉइंट के ऊपर फोर्सेस लग रही होगी, इस पॉइंट के ऊपर फोर्सेस लग रही होगी। मैं आपको बोल, बताऊंगा, बोलना, बोलूंगा कि टेन न्यूटन की फोर्स लगाओ इस बॉडी के ऊपर। आप बोलोगे कि मैं फोर्स इस डायरेक्शन को लगाऊं, इस डायरेक्शन को लगाऊं, इस डायरेक्शन को लगाऊं, या फिर इस डायरेक्शन को लगाऊं। यानी कि अगर मैं सिंपली बोल दूं टेन किलो न्यूटन की फोर्स इस पॉइंट पर लगाओ, तो आपको कुछ पता नहीं चलेगा कि मैं किस डायरेक्शन को फोर्स लगाऊंगा, ठीक है ना, आपको कुछ नहीं पता चलेगा। ये मेरी स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो मुझे क्या बोलना चाहिए, मुझे क्या बोलना चाहिए, टेन न्यूटन की फोर्स लगाओ पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में। मुझे डायरेक्शन स्पेसिफाई करना पड़ेगा। फोर्स तो बतानी है ही है, मुझे डायरेक्शन भी बताना पड़ेगा। इसलिए फोर्स है ना, इसे हम वेक्टर बोलते हैं, इसलिए हम फोर्स को वेक्टर बोलते हैं। हमें डायरेक्शन भी स्पेसिफाई करना पड़ता है। यानी कि जहाँ से हमें एक कंसेप्ट पता चलना चाहिए कि अगर हमें, अगर हमने, अगर हमने किसी पॉइंट के ऊपर फोर्स का इफेक्ट देखना है, यहाँ पर ध्यान से सुनना बात, अगर हमने किसी पॉइंट के ऊपर फोर्स का इफेक्ट देखना है, किसके ऊपर, पॉइंट के ऊपर, यहाँ पर मैं लिख दूं पॉइंट, ये हमारे पास है पॉइंट, पॉइंट के ऊपर फोर्स का इफेक्ट देखना है तो हमें मैग्नीट्यूड पता होना चाहिए, हमें डायरेक्शन पता होना चाहिए। दो चीज़ें आपको पता होंगी। आप सोचें अगर आपने किसी पॉइंट को मूव कराना है तो आपको मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन पता होना चाहिए, ठीक है ना। आपको कंप्लीट इफेक्ट पता चल जाएगा फोर्स का, इस फोर्स की वजह से ये बॉडी के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। सिंपली बॉडी इस डायरेक्शन में मूव करेगी, अगर फोर्स की वैल्यू इस पॉइंट मास से ज़्यादा है, पॉइंट जो वेट है उससे ज़्यादा है, सिंपली बॉडी इस डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर जाएगी। ये तो होगी पॉइंट की बात, याद रखना पॉइंट की बात हुई है ये। उसके बाद अभी हम बात करते हैं बॉडी के बारे में। बॉडी के बारे में, बॉडी क्या होती है, पॉइंट क्या होता है, जिसकी कोई पॉइंट क्या होता है, जिसकी कोई डिमेंशन बहुत ही स्मॉल होती है, बहुत ही स्मॉल। मगर बॉडी क्या होती है, जिसकी कुछ डिमेंशन होती है। बॉडी क्या होती है, जिसकी कुछ डिमेंशन होती है। बॉडी होती है जिसकी कुछ डिमेंशन होती है। यहाँ पर देखें बॉडी के ऊपर फोर्सेस कैसे हम एनालिसिस करते हैं। ये मान लीजिए एक बीम है, ये एक बीम है, यहाँ पर एक सपोर्ट लगी हुई है, यहाँ पर सपोर्ट लगी हुई है बीम के ऊपर, ओके। अभी, अभी मैं आपको बोलूँ टेन किलो न्यूटन की फोर्स लगाओ, आप बोलोगे कि डायरेक्शन भी बताओ, इतना आपको पता चल गया। अभी आप बोलोगे कि मुझे डायरेक्शन भी बताओ, ठीक है। अभी मैंने आपको डायरेक्शन भी बता दी, टेन किलो न्यूटन की फोर्स लगानी है, डाउनवर्ड लगानी है। डाउनवर्ड आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं, यहाँ पर भी लगा सकते हैं, यहाँ पर भी लगा सकते हैं। कहाँ पर लगाएंगे फिर आप? अभी आपको मैग्नीट्यूड भी पता चल चुका है, अभी आपको मैग्नीट्यूड भी पता चल चुका है, मगर आपको डायरेक्शन भी पता चल गया, मगर आप फिर भी कंप्लीट फोर्स का इफेक्ट नहीं देख पा रहे कि फोर्स कहाँ पर लगानी पड़ेगी, फोर्स आपको कहाँ लगानी चाहिए, ये आपको अभी भी नहीं पता चला। यानी कि बॉडी के केस में वो डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड जानने से बात नहीं बनेगी, हमें एक और बात जाननी पड़ेगी, पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन। ये फोर्स हमने कहाँ पर लगानी है, सेंटर पर लगानी है और एजिस पर लगानी है। मान लीजिए अगर हम सेंटर पर टेन यूनिट की फोर्स लगा रहे हैं, यहाँ पर कितनी फोर्स आएगी रिएक्शन की वजह से, फाइव, यहाँ पर आएगी फाइव। अगर हम सेंटर पर नहीं लगा रहे हैं, अगर हम सेंटर पर फोर्स को नहीं लगा रहे हैं, अगर हम यहाँ पर लगा रहे हैं फोर्स को, यहाँ पर तो फाइव आएगी, यहाँ पर जीरो हो जाएगी रिएक्शन की वैल्यू, यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी जीरो, सॉरी यहाँ पर टेन थी, यहाँ पर हो जाएगी टेन।
यूनिट फोर्स। यानी कि जब हम बॉडी की बात करेंगे तो हमें पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन भी पता होना चाहिए, डायरेक्शन भी पता होना चाहिए और मैग्नीट्यूड भी पता होना चाहिए। मगर पॉइंट के केस में ऐसा नहीं है। क्या बोला मैंने? पॉइंट के केस में ऐसा नहीं है, पॉइंट के केस में ऐसा नहीं है। पॉइंट के केस में, पॉइंट के केस में हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन पता होना चाहिए, क्योंकि मैंने बोल ही दिया जब पॉइंट, तो पॉइंट पे फोर्स पता ही है, यहाँ पर ही रहेगी, यहाँ पर पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन की बात होगी नहीं। मगर जब हम बॉडी के बारे में बात करेंगे वहाँ पर पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन की बात होगी, क्योंकि, क्योंकि पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन से फोर रिएक्शन फोर्सेस की वैल्यू चेंज होगी। अगर आप यहाँ पर, अ, फोर्स लगाएँगे तो यहाँ पर फोर्स की वैल्यू कुछ और होगी, यहाँ पर कुछ और होगी। यही मैंने यहाँ पर स्लाइड पर लिखा, स्लाइड में लिखा है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, वन मिनट, यहाँ पर देखें, ये तो मैंने आपको बता दिया। उसके बाद यहाँ पर मैंने लिखा है, आप यहाँ पर इस यहाँ से पढ़ सकते हैं। ये जो हमारे पास पार्टिकल है ये कितनी स्पेस ऑक्यूपाई करता है, इनफाइनाइटसिमल, ठीक है, बहुत ही स्मॉल सी स्पेस ऑक्यूपाई करता है। To know the complete effect of force, to know the complete effect of force on a point, हमें मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन पता होना चाहिए। बात याद रखना, बॉडी के केस में to know the complete effect of force हमें मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन, हमें magnitude, direction, magnitude, direction and point of application of force हमें पता होना चाहिए। एक और एग्जांपल है पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन की, ये हमारे पास लेडर है। अगर लेडर के जब आप, आप टॉप पोर्शन पर होते हो ना, तो आपका स्लिप होने का चांस ज़्यादा रहता है। ध्यान से देखना, यहाँ पर फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रही है, कितनी लग रही है, एन यूनिट फोर्स लग रही है, डायरेक्शन भी पता, मैग्नीट्यूड भी पता। अगर आप यहाँ पर होगे टॉप पोजीशन पर, आपके स्लिप होने के ज़्यादा चांस रहते हैं। आप कभी लैडर पर चढ़े होंगे, आपको पता होगा। अगर आप डाउनवर्ड पर होगे, नीचे होंगे, आपके स्लिप होने के चांस कम रहेंगे। यानी कि पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन मैटर करता है। इस तरह से आप कुछ नंबर ऑफ एग्जाम्पल खुद से सोचना, आपका कंसेप्ट और बिल्ड होगा। इस तरह से हम आगे वाली वीडियो में, इस तरह से हम आगे वाली वीडियो में types of forces, coplanar, no coplanar forces के बारे में बात करेंगे। वीडियो अच्छी लगी शेयर जरूर करना, लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.